Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे Maths के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, Maths के वीडियो पार्ट वाइज बना रहा हूं। यदि आपने कोई भी पार्ट नहीं देखा है तो चैनल की प्लेलिस्ट में Maths गणित पार्ट के नाम से आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, उसमें आपको सभी वीडियो पार्ट वाइज मिल जाएंगे। जो भी पार्ट आपने नहीं देखा है वहाँ से देख लेना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, बारह सौ के पाँच बटे आठ का चौहत्तर प्रतिशत क्या है। क्लियर दोस्तों, ये क्वेश्चन है, क्या कह रहा है, बारह सौ के, तो बारह सौ लिख लिया। का की के का मतलब क्या है दोस्तों, मल्टीप्लाई। पाँच बट्टे आठ दे रखा है तो आठ लिख लेंगे। क्या कह रहा है, का, का का मतलब क्या है, मल्टीप्लाई। का का मतलब क्या है, मल्टीप्लाई। चौहत्तर प्रतिशत, कितना प्रतिशत, चौहत्तर प्रतिशत। प्रतिशत का मतलब क्या है दोस्तों, बटे में सौ। क्लियर दोस्तों, मैं फिर से समझा देता हूँ। बारह सौ, बारह सौ लिख लिया। का के का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई, तो मल्टीप्लाई हो जाएगा पाँच बट्टे आठ से। का का मतलब क्या है दोस्तों, मल्टीप्लाई कितना, चौहत्तर प्रतिशत, तो प्रतिशत का मतलब क्या होता है दोस्तों, बटे में सौ। क्लियर है। अब देखिए इसे कटा लेंगे, बस आपका आंसर आ जाएगा। देखिए ये दो जीरो से आपके ये वाले दो जीरो कट जाएंगे। क्लियर है। चार से कटा लीजिए, इसे दो बार कटेगा, और चार से इसे कटा लेंगे तीन बार कट जाएगा। और दो से ये चौहत्तर आप कटा लीजिए, दो तिहाई छः, एक बचेगा चौदह, दो सत्ते चौदह, सैंतीस बार कट गया। अब आपके पास बचा क्या, तीन बचा, पाँच बचा, सैंतीस बचा। इनका कर लो आपस में मल्टीप्लाई, तीन पंजे पंद्रह, पंद्रह सत्ते कितना हो जाएगा, एक सौ पाँच हो जाएगा। एक सौ पाँच का पाँच, कैरी का आपका कितना आ जाएगा, कैरी का आ जाएगा दस। ठीक है, फिर करेंगे पंद्रह तीन पैंतालीस, पैंतालीस और दस कितना हो जाएगा, पचपन हो जाएगा। तो ट्रिपल फाइव आपका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। तीन पाँच और सैंतीस का मल्टीप्लाई जब आप करेंगे तो आपको कितना मिलेगा, पाँच सौ पचपन मिलेगा। ऑप्शन नंबर बी आपका दोस्तों यहाँ पर सही हो जाएगा। क्लियर है। उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। आपको यदि यहाँ पर कंफ्यूजन होता है तो मैं आपको बता देता हूं, का के का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई होता है। क्लियर है। और प्रतिशत का मतलब क्या है दोस्तों, बटे में सौ। क्लियर है दोस्तों। उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से 3.14 point one four into ten to की पावर सिक्स के बराबर कौन सा है, इनमें से कौन सा बराबर होगा, ये आपसे पूछा गया है। तो मैं आपको बता देता हूं क्या दिया गया है, three point one four into ten to की पावर क्या दिया गया है, सिक्स दिया गया है। क्लियर है। अब ये कि दस की पावर यहाँ पर छः दिया गया है, तो इसका मतलब कितने जीरो, देखिए मैं बता दूं, जब दस की पावर दो दिया जाता है तो दस का स्क्वायर कितना होता है दोस्तों, सौ होता है। मतलब जितनी पावर है उतने ही जीरो होते हैं। जब दस का क्यू दिया जाता है तो क्या होता है दोस्तों, एक हज़ार होता है। मतलब जितना पावर है उतने जीरो हो जाते हैं। ऐसे यहाँ पर छः पावर है तो छः जीरो हो जाएंगे। तो यहाँ पर लिख लेते हैं three point one four into कितने जीरो हो जाएंगे दोस्तों, छः, एक दो तीन चार पाँच छः। जब दो पावर रहती है तो दो जीरो हो जाते हैं, तीन पावर रहते हैं तीन जीरो हो जाते हैं, छः पावर रहेगी तो छः जीरो हो जाएंगे। क्लियर दोस्तों यहाँ तक बात। अब देखिए यहाँ पर क्या है, दो संख्या बाद पॉइंट है तो यहाँ से आप क्या करेंगे, दो जीरो कटा दीजिए, बस आपका आंसर हो जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा, तीन सौ चौदह। क्लियर दोस्तों, अभी हमने यहाँ से क्या कर दिया, पॉइंट हटा दिया, तो ये कितना हो गया, तीन सौ चौदह हो गया। एक से मल्टीप्लाई करेंगे तीन सौ चौदह का तो तीन सौ चौदह ही रहेगा, एक दो तीन चार जीरो इसमें प्लस हो जाएंगे, कितने जीरो, चार जीरो। यही दोस्तों क्या हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। एक बार मैं आपको फिर से समझा देता हूं, ठीक है। दस की पावर छः का मतलब क्या है दोस्तों, छः जीरो हो जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर क्या है, पॉइंट लगा हुआ है, इस पॉइंट को हटाएंगे, दो संख्या बाद पॉइंट है तो यहाँ से दो जीरो कट जाएंगे। क्लियर दोस्तों, अब कितना हो गया, ये पॉइंट हट गया तो तीन सौ चौदह हो गया। इधर कितने जीरो बचे, चार जीरो बचे, तो ये कितना हो जाएगा तीन सौ चौदह और चार जीरो, यही क्या हो जाएगा दोस्तों आपका सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, यदि x बटे अंडर रूट एक सौ अट्ठाईस बराबर अंडर रूट एक सौ बासठ बटे एक्स है तो समीकरण में दोनों x के स्थान पर क्या आना चाहिए। क्लियर दोस्तों, इनमें से कोई संख्या आएगी चार ऑप्शन में से, तो क्या आना चाहिए। देखिए ये जब बराबर में है तो क्या हो जाएगा, इनका क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, हो जाएगा। तो x का x से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, एक्स स्क्वायर हो जाएगा बराबर इन दोनों का मल्टीप्लाई हो जाएगा। क्लियर है, इन दोनों का मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा, अंडर रूट एक सौ बासठ मल्टीप्लाई अंडर रूट एक सौ अट्ठाईस। क्लियर है दोस्तों, ये इनका मल्टीप्लाई हो गया। अब देखिए इधर क्या बचा, ये है दोस्तों आपका एक्स स्क्वायर बराबर इन दोनों का मल्टीप्लाई हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, ये पूरा अंडर रूट एक हो जाएगा। क्लियर है, और इन दोनों का क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई। अब देखिए मैं आपको एक चीज़ समझाता हूँ, यहाँ पर क्या दिया गया आपको एक सौ बासठ, एक सौ बासठ दिया गया है तो हम एक सौ बासठ को क्या लिख सकते हैं, इक्यासी मल्टीप्लाई बाई टू लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते। क्लियर है, एक सौ बासठ ही होता है। मल्टीप्लाई एक सौ अट्ठाईस को क्या लिख सकते हैं, दो मल्टीप्लाई बाई चौंसठ लिख सकते हैं, चौंसठ दूनी एक सौ अट्ठाईस होता है। क्लियर दोस्तों यहाँ तक बात। आपने क्या किया, इन दोनों का मल्टीप्लाई करना है। क्लियर है, क्या करना है, इन दोनों का मल्टीप्लाई करना है। तो आप क्या करेंगे, ये इक्यासी आएगा दोस्तों यहाँ पर, इक्यासी, इक्यासी दूनी कितना होता है, एक सौ बासठ होता है। मल्टीप्लाई इनका साइन है पीछे मल्टीप्लाई ले लिया, दो का मल्टीप्लाई चौंसठ से करेंगे, चौंसठ दूनी एक सौ अट्ठाईस होता है तो एक सौ अट्ठाईस लिख लिया। क्लियर दोस्तों, कुछ भी अलग से नहीं किया है, बस इसको दो भागों में तोड़ लिया गया है। क्लियर दोस्तों, अब देखिए कितना बचा, एक्स स्क्वायर बराबर, अब देखिए इक्यासी क्या होता है दोस्तों, नौ का स्क्वायर होता है, तो यहाँ पर क्या लिख लेंगे हम, नौ लिख सकते हैं। क्लियर दोस्तों, क्या लिख सकते हैं, नौ लिख सकते हैं। अब ये कितना है, दो, यहाँ भी दो है, यहाँ भी दो है, दोनों जगह दो है, तो दो क्या है दोस्तों आपका कॉमन आ जाएगा। क्लियर है, दो आपका क्या हो जाएगा कॉमन, इंटू चौंसठ है, चौंसठ का क्या हो जाएगा वर्गमूल दोस्तों, आठ हो जाएगा। अब इसके ऊपर से क्या है, अंडर रूट हट गया, क्योंकि हमने क्या लिख लिया, वर्गमूल लिख लिया। कितनी है दोस्तों, देखिए मैं आपको समझा दूं, दो दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा, दो दो का मल्टीप्लाई चार होता है और चार का वर्गमूल दो ही तो आ जाएगा। ऐसे समझ लीजिए। हमने क्या किया, अंडर रूट इसके ऊपर से हटा दिया, तो क्या करेंगे, सबका वर्गमूल ही तो कर लेंगे। तो इक्यासी का वर्गमूल नौ होता है, दो दूनी चार हो जाएगा, चार का वर्गमूल दो हो जाएगा, चौंसठ का वर्गमूल आठ हो जाएगा। क्लियर दोस्तों, इनका कर लो बस आपस में मल्टीप्लाई, आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है, तो कर लीजिए, आठ दूनी सोलह, सोलह निम्मा कितना होता है दोस्तों, एक सौ चौवालीस। तो एक्स स्क्वायर बराबर कितना आ जाएगा, एक सौ चौवालीस आ जाएगा। यही दोस्तों आपका सही आंसर हो जाएगा, एक सौ चौवालीस। ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। क्लियर दोस्तों, उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, अठारह आदमी एक जहाज के मॉडल को सात दिनों में बनाते हैं, तो पंद्रह आदमी इसे कितने दिन में बनाएंगे। क्लियर दोस्तों, देखिए अठारह आदमी एक जहाज के मॉडल को कितने दिन में बनाते हैं दोस्तों, सात दिन में बनाते हैं। एक बात ये हो गई बराबर। अब कितने आदमी हैं, पंद्रह, तो पंद्रह लिख देंगे। कितने दिनों में बनाएंगे नहीं पता है तो उसकी जगह हम एक्स लगा लेते हैं। क्लियर दोस्तों, यहाँ तक बात। अठारह आदमी सात दिन में बना रहे हैं, पंद्रह आदमी कितने दिन में बनाएंगे ये हमको निकालना है। क्लियर है। अब देखिए इसे कटा लेते हैं, इसको हम कटाएंगे तीन से, तो तीन पच्चे पंद्रह कटेगा। क्लियर है, और ये तीन छिक्के अठारह कट जाएगा। क्लियर दोस्तों, छः का सात का मल्टीप्लाई हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, छः सत्ते बयालीस हो जाएगा। मैं इधर लिख देता हूँ, इधर कितना बचा, पाँच इंटू एक्स, यही तो बचा है। अब इस पाँच से इसमें भाग देंगे तो कितनी बारी जाएगा, पाँच से इसको कटाएंगे कितनी बारी जाएगा, बयालीस को कटाएंगे पाँच अट्ठे चालीस जाएगा। क्लियर है, पाँच अट्ठे चालीस कटेगा, दो में नहीं जाएगा तो पॉइंट लगा लेंगे, कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। तो पाँच चौके बीस, इधर क्या बचा, एक्स बचा। तो एक्स की वैल्यू दोस्तों कितनी आ गई, एट पॉइंट फोर आ जाएगी कि नहीं आ जाएगी। ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर दोस्तों सही हो जाएगा। क्लियर है, उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित समीकरण में प्रश्न सूचक चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा। देखिए यहाँ पर एक समीकरण दिया गया है और पूछा गया है प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा। क्लियर दोस्तों, तो देखिए इस क्वेश्चन को कैसे लगाना है। आप यहाँ पर देख रहे अड़तालीस under root question mark plus बत्तीस अंडर रूट क्वेश्चन मार्क दिया गया है। क्लियर है, इन दोनों में क्या कॉमन है दोस्तों, इन दोनों में आप देखेंगे under root question mark common है। यहाँ भी अंडर रूट क्वेश्चन मार्क है, यहाँ भी अंडर रूट क्वेश्चन मार्क है, तो ये कॉमन हो गया। इसे आप बाहर ले लीजिए, अंडर रूट क्वेश्चन मार्क को आप क्या करेंगे, बाहर ले लेंगे। ले लिया। अब देखिए क्या बचा आपके पास, अड़तालीस प्लस का बत्तीस बराबर का 320, यही तो बचा दोस्तों आपके पास। क्लियर है? ये क्या है दोस्तों, under root question mark. Clear है? 48 को 32 को जब हमने जोड़ा तो कितना हो गया दोस्तों, ये हो जाएगा आपका 80 बराबर कितना हो जाएगा 320। क्लियर है? अब देखिए इस 80 से इसमें भाग दे देंगे क्योंकि ये मल्टीप्लाई में है, तो 80 से इसे काट देंगे, तो कटा लीजिए 80 से जब इसमें भाग देंगे तो एक जीरो से दोस्तों एक जीरो कट जाएगा और आठ चौके बत्तीस कट जाएगा। तो देखिए अंडर रूट क्वेश्चन मार्क का क्या आएगा, चार आ जाएगा। अंडर रूट क्वेश्चन मार्क बराबर कितना आ गया, चार। अब देखिए आपसे क्वेश्चन मार्क की वैल्यू पूछी गई है, क्या होगी, क्लियर है? तो देखिए अंडर रूट इस क्वेश्चन मार्क के ऊपर से हटेगा तो इसके ऊपर चार का स्क्वायर लग जाएगा, तो क्वेश्चन मार्क बराबर क्या आ जाएगा, सोलह आ जाएगा। यही दोस्तों आपका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन मार्क क्या आ जाएगा, सोलह। ऑप्शन नंबर ए दोस्तों आपका सही हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों? उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आपका आंसर आ गया होगा। कुछ लोग चार भी इसका आंसर कर सकते हैं, लेकिन अंडर रूट क्वेश्चन मार्क का आंसर नहीं पूछा है, क्वेश्चन मार्क का पूछा गया है। क्लियर है? तो ये क्या करना है, ये अंडर रूट इसके ऊपर आ जाएगा तो ये चार का स्क्वायर हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, तो चार का स्क्वायर कितना हो जाएगा, सोलह, इधर कितना बचेगा अंडर रूट। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, दो संख्याओं का महत्तम समापवर्तक छियानवे तथा उनका एलसीएम बारह सौ छियानवे है, यदि एक संख्या आठ सौ चौंसठ है तो दूसरी संख्या क्या है। देखिए दोस्तों आपको इस क्वेश्चन को करने के लिए एक फॉर्मूला होता है, मैं फॉर्मूला यहाँ पर बता देता हूँ। पहली संख्या मल्टीप्लाई में दूसरी संख्या बराबर LCM LCM multiply H C F. ठीक है दोस्तों, ये आपका एक फॉर्मूला होता है, इसी फॉर्मूले से ये वाला सवाल आपका सॉल्व होता है। पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या बराबर एलसीएम इंटू एचसीएफ। क्लियर है? अब देखिए आपसे क्या कहा गया है, एक संख्या आपकी कितनी है आठ सौ चौंसठ, एक संख्या मतलब पहली संख्या, पहली संख्या कितनी है दोस्तों आपके पास आठ सौ चौंसठ है, मल्टीप्लाई दूसरी संख्या क्या है, आपको दूसरी संख्या पता करनी है तो उसकी जगह हम एक्स रख लेते हैं बराबर एलसीएम आपको दिया गया है बारह सौ छियानवे, तो आप यहाँ पर बारह सौ छियानवे रख दो, मल्टीप्लाई एचसीएफ कितना है, महत्तम समापवर्तक 96 है, 96 रख दिया। अब बस आप इसे कटा लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो ये कट जाएगा बारह अट्ठे छियानवे, आठ बार कट गया, बारह से इसे कटा लेंगे दोस्तों। क्लियर है? बारह से इसे कटाएंगे तो कितनी बारी कट जाएगा, बारह सत्ते चौरासी होता है, चौरासी तक कट गया, दो बचा तो चौबीस, बारह दूने का चौबीस कट गया। क्लियर है? आठ नेम बहत्तर, आठ से बहत्तर कितनी बार कट जाएगा, नौ बार, आठ नेम बहत्तर कट गया। अब नौ से कटा लेंगे दोस्तों आप इसको। क्लियर है? नौ एक कम नौ कट जाएगा, कितना बचेगा तीन, तीन में नौ जोड़ेंगे उनतालीस, ठीक है, नौ चौके छत्तीस तक कटेगा, कितना बचेगा तीन, फिर से छः जुड़ जाएगा तो छत्तीस, नौ चौके छत्तीस, इधर क्या बचा दोस्तों एक्स, इधर क्या बचा एक सौ चौवालीस, तो दूसरी संख्या क्या है आपकी एक सौ चौवालीस है। यही दोस्तों आपका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी।
क्लियर दोस्तों, उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया हो। करते क्या है दोस्तों, पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या बराबर एलसीएम इंटू एचसीएफ। क्लियर है, पहली संख्या आठ सौ चौंसठ, दूसरी संख्या आपको निकालनी है तो एक्स लगा लिया। एलसीएम आपका बारह सौ छियानवे है, एचसीएफ आपका नाइन्टी सिक्स है। हमने क्या किया, बारह से कटा लिया, बारह से छियानवे आठ बार कटेगा और बारह से आठ सौ चौंसठ बहत्तर बार कटेगा। अब इस आठ से बहत्तर नौ बार कट गया, अब नौ से इस संख्या को काट देंगे तो एक सौ चौवालीस बार कटेगा, तो एक्स का मान कितना आ गया एक सौ चार। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।